हेलो बच्चों, वेलकम तू माई चैनल, आज में आपको खाऊंगी आपकी भूपी एक्ससाइज 6.1 कुर्शन नमबर बढ़ा है, पिटा आपको इस कुर्शन में ये नमबर देखा है, आपसे कहा है इन नमबरों का यदि आप स्क्वायर करोगे, बर्ग करोगे, तो करोगे, बन का स्क्वायर बन, ठीके, यदि आप इस नमबर का स्क्वायर करोगे, तो जो नमबर आएगा, उसकी युनिट डिजिट क्या होगी, बन होगी, ठीके, आप बिटा ये बारा नमबर देखे, इस नमबर का एन डिजिट क्या है, तू है, तो बिटा आप तू का स् इसका मतलग यह हुआ इस नंबर का यदि आप स्क्वाइर करोगे तो जो नंबर आएगा उसकी हमें डिजिट क्या होगी पोर होगी अब बच्चों यह नंबर देखो इसकी बिटा एंड डिजिट नाइव है आप नाइव का स्क्वाइर इतना आएगा 31 अब यह जो नंबर आ आएगा इसकी बिटा इनित डिजिट वन होगे तो जो नंबर आएगा उसकी दिटा लुनिच बिशन लेगा 19 पैंड डिए न इन डिजिट 4 है जो अलधक सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब 3 इसका मत्र समया चाहर आएका सफ इसम आप स्क्रते मैं दिखर राधिए है च्शुव है अब बत्चो इसमों कि एन डिदी क्या है डoga लित चाहर है जो नमबर ए सफ क्रते यह ठो मληगा उसलिक्षी अब बच्चों इस नंबर को देखे, इस नंबर की बिटा end digit 0 है, आप बिटा 0 का square कीजिए, क्या आएगा? 0 आएगा, इसका मतलब यह हुआ, इस नंबर का बिटा जब आप square करोंगे, जो जो नंबर आएगा, उसकी बिटा जुने digit क्या होगी? 0 होगी, अब बिटा इस नंब आएगा, आप इसकी end digit देखे, क्या है? 6 है, इसका मतलब इस नंबर का जब आप square करोंगे, तो जो नंबर आएगा, उसकी बिटा end digit क्या होगी? 6 होगी, आप बच्चों इस नंबर की end digit देखे, क्या है? 5, आप 5 का square करोंगे, कितना आएगा? 25, यह जो नंबर आएगा, जहिए इसका मतलब आप जब इस नंबर का कोई करोगे नंबर आएगा उसकी पिदा इस तरहीं से बिटा हम बिना किसी नंबर के स्क्वार करें यूनिट डिजिट पता कर सकते हैं चलिए फिर मिलेंगे फिर कुछ नया सीखेंगे तब सब करें गुद्भार